सीधा लेशलते आपको दिली जहाँ पर सिया मरविन केज्रिवाल प्रेस वार्ता को संबोरित कर रहे हैं स्वामिनाथन रिपोर्ट लागू करके उसके हिसाब से किसानों को फसलों के दाम दिये जाएंगे उन्होंने प्रधानमंत्री बनने के बाद इसको खारिज कर दिया कि मैं नहीं करूंगा मोदी जी ने गारंटी दी थी कि 2022 तक किसानों की इंकम डबल हो जाएगी वो नहीं कियोमे, मोदीजी ने गारंटी दी थी कि 2022 तक इस देश के रहर घर के अंदर 24 घंटे विजली का इंतजाम किया जाएगा, आज भी देश के कोने कोने तो छोड़िये देश के कई शहरों के अंदर बिजली के लाले पड़े हुए बिजली के बड़े बड़े लंबे लंबे पावर कट लगते हैं मोदी जी ने गारंटी दी थी कि 15 अगस्त 2022 तक साबर मती और बॉम्बे के बीच में बुलेट ट्रेन चालू की जाएगी अभी तक बुलेट ट्रेन का दूर दूर तक कोई नाम निशानी नहीं मोदी जी ने गारंटी दी थी 100 स्मार्ट सिटीज बनाए जाएंगी अब तो शाद यह प्रोजेक्ट ही खतम हो गया कोई स्मार्ट सिटीज इस तरह की धेरो गारंटी दी थी जोकी कोई गारंटी पूरी नहीं इसके पहले जब जब चुनावाई केजरिवाल ने गारंटी दिल्ली में और पंजाब में बिजली मुफ्त करेंगे हमने बिजली मुफ्त कर दी हमने गारंटी दी थी बिजली 24 घंटे करेंगे हमने बिजली 24 घंटे कर दी हमने गारंटी दी थी शांदार स्कूल बनाएंगे हमने बच्चों की शिक्षा के लिए शांदार स्कूल हमने जितनी गारंटी दी थी सारी गारंटी पूरी की तो एक तरफ है मोदी की गारंटी एक तरफ है केजरिवाल की गारंटी मोदी की गारंटी का हम देख चुके हैं कि मोदी की गारंटी यकीन करने का लायक नहीं है और अब तो अगली साल चुकि मोदी जी रिटायर होंगे तो उनकी रिटायर केवमेंट के बाद मोदी की गारंटी कौम पूरी करेगा इसका भी कोई वो नहीं है और केजरीवाल की गारंटी केजरीवाल नहीं है कहीं नहीं जारा तो केजरीवाल की गारंटी पूरी करने की गारंटी केजरीवाल ले पाए दस गारंटी क्या है मैं एक में तीन लाख मेगावार्ट बिजली प्रडूस करने की ख्षमता है capacity है देश की पीक डिमांड, गर्मियों के अंदर पीक डिमांड देश की सबसे जर ज्यादा डिमांड होती है 2 लाख मेगावार्ट् तो आज हम दे हमारा देश जितनी बिजली पैदा कर रहा पैदा कर सकता है, जितनी डिमांड है उससे कहीं ज्यादा बिजली पैदा करने की हमारी क्षमता है, लेकिन मेरे घर के अंदर फिल भी पावर कट लग रहे हैं, क्यों? मैनेजमेंट खराब है, दिली में भी यहाल था, पंजाब में भी यहाल था, बिजली तो थी, लेकिन मैनेजमेंट खराब था, हमने मैनेजमेंट ठीक करके दिली में भी 24 घंटे बिजली का इंतिजाम किया, पंजाब में भी किया, देश में भी करके दिखा सकते हैं, क्योंकि करोड रुपए का खर्चा आएगा एक ही कैलकुलेशन करके लाया हूं मैं हवा में कारण्टी नहीं देता केज्रिवाल की गारंटी है ब्राइंड मार्केट के अंदर है अगर हम कुछ बोलते हैं तो वह पूरी करते हैं August 10 सवा लाग करोड रुपए का खर्चा आएगा सवा लाग करोड रुपए हम इंतिजाम करेंगे सवा लाग उसके अंदर पूरे देश के गरीबों को दोसो दोसो योलिट बिजली मुश्ट मिल सकती है आज भी हमारे देश के गरीब लोगों को यह बिजली की पहरी गारंटी थी, दूसरी गारंटी है शिक्षा की, कोई भी देश तब तक तरक्की नहीं कर सकता, जब तक उसके हर बच्चे को अच्छी शिक्षा का ही इतिजाम ना कर दिया जाते हैं, अगर किसी देश के अंदर धेरों लोग अनपड़ें, अगर किसी देश के अंदर जादा बच्च, कई बच्चों को बिलो स्टैंडर्ड, सब क्वालिटी, गंदी, बेकार शिक्षा मिलती है, वो देश कभी आगे नहीं बसका, आज हमारे देश के अंदर सरकारी स्कूलों का बुरा हाल है, तस लाग सरकारी स्कूलों के अंदर अठारा करोड बच्चे बढ़ते हैं, जिनका कोई बविश्य नहीं है, दिल्ली के अंदर हमने करके दिखाया, पंजाब के अंदर करके दिखाया, देश के सारे सरकारी स्कूलों को शांदार बनाएंगे, अच्छे और फ्री शिक्षा का इंतजाम किया जाएगा, अगर आप अमीर हैं अपने बच्चे को प्राइवेट में बेजना चाते हैं, बेजिए, लेकिन आप अगर सरकारी स्कूल में अपने बच्चे को बेजते हैं, तो प्राइवेट स्कूल से किसी एक परसेंट भी कम नहीं होग ये काम आजादी के वक्त हो जाना चीए था लेकिन नहीं हो, देर आए दुरुस्ता है, आजादी के 75 साल बाद भी हो गया तो बहुत अच्छी बाद है, इस काम को करने के लिए 5 लाक करोड रुपे लगेंगे, 5 लाक करोड रुपे केंदर सरकार देगी, 5 लाक करोड अच्छा हो गरे, 18 करोड बिच्चों को अच्छी शुक्षा मिल जाए, इस अच्छा और क्या हो सकता, तीसरा स्वास्थ, अगर मेरे देश की जनता स्वस्थ होगी, बिमारी नहीं होगी, तो देश तरक्की करेगा, पडिलिखी जनता होगी, स्वस्थ जनता होगी, तो 140 कर दानमंत्री थोड़ी देश को आगे ले जाता है, जनता आगे ले जाती है, तो सब लोगों को अच्छे इलाज का इंतिजान करेंगे, आज अगर किसी को के घर में कोई बिमार हो जाए, बड़ी बिमारी हो जाए, सरकारी अस्पतालों का भुरा हाले पुरी देश के अंदर और प्राइविट वलों ने लूट मचा रखी है, पूरे देश में कोने कोने में हर गाओं में हर महले में महला क्लिनिक खोला जाएगा, शानदार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जितने उनको मल्टी स्पेशलिटी बनाके उनको शानदार प्राइविट हॉस्पिटल की केंदर सरकार इंशुरेंस अधारिग जो स्कीम बनाती हैं यह सब बहुत स्कैम हैं इंशुरेंस कंपनी के सब हम इंफरस्रक्टर क्रियेट करेंगे कोने कोने के अंदर गाउं गाउं के अंदर इंफरस्रक्टर क्रियेट करेंगे हेल्थ इंफ्रसेक्चर क्रियेट करेंगे अस्पताल बनाएंगे महला क्लेनिक बनाएंगे ताकि लोग से वहाँ जाके अपना इलाज करा सके और सबका इलाज मुफ्तोगा चाहिए अमीरों चाहिए गरीबों इसके लिए भी पांच लाग करोड रुपए का खर्चा आएगा धाई लाग करोड राज्य सरकार देगी धाई लाग करोड केंदर सरकार देगी पांच साल के अंदर पांच लाग करोड रुपए हर साल पचास पचास हजार करोड का खर्चा आएगा राष्ट रोव परी हमारी चोथी कारेंटेर, चीन ने हमारे देश की जम्हीन पर कप्जा कर लिया, हमारी केंदर सरकार से जब भी पूछा जाया वो कहते हैं कोई नहीं आया, कुछ नहीं हो, सब जानते हैं, पूरी दुनिया जानते हैं, स् Après करचाउगा है, दिलिए हो सब काफ़ के पास तस्विरिएं कि किस तरह से चीन पार के हमारी सफ़ाइब, दॉपार ब म ox के इबार इजाजब दूजी इसनी को देखिया, जीटieg लाती है तो हमारे देश की जितनी जमीन पे चाइना ने कबजा किया हुआ है उस जमीन को चाइना के कबजे से छुड़वाएंगे इसके लिए एक तरफ डिप्लोमेटिक लेवल पे अफर्स किये जाएंगे और सेना को पूरी स्वतनत्रता दी जाएगी कि वो इसके बारे में जो कदम उठाना चाहिए कदम उठा सकती है सेना को आज जो रोका जा रहा है वो रोका नहीं जाएगा आज हमारी ये अगनीवीर योजना जो है की हमारे युवाओं को फॉज में भरती करके चार साल के बाद निकाल दिया जाता है लोगों की एक ओनर्शिप नहीं गनती च जार साल के बाद अगर आप निकाल देंगे तो एक तरह सेना को सबसे कटिंग एज लेवल के उपर हम कम जोड कर रहे हैं ये अगनीवीर योजना सेना के लिए भी बहुत हानिकारत है और जो बच्चे युवाँ हमारे अगनीवीर बनके जा रहे हैं वो लोग भी बहुत त अगनीवीर योजना को बंद किया जाएगा जितने बच्चों को अभी तक अगनीवीर में शामिल किया जाए उनको पक्का डिक्लियर किया जाएगा उनको पक्का किया जाएगा उनको पक्का किया जाएगा उनको पक्का डिक्लियर किया जाएगा और सेना के अंदर ये ठेक वीर योजना लाय थे क्योंकि केंदर सरकार का मानना था कि सेना के उपर उनकी तंखा और उनकी पेंशन के उपर पैसा ज्यादा खरच हो रहा है। किसान अपना बारिश में दूप में मेनत कर के और अपनी फसल उगाता है। और उसको फसलों के पूरे दान नहीं मिलते हैं। तब वो अपने रिंड नहीं चुका पाता अतंत्या करने के लिए मजबूर था। अगर आप उसकी फसलों के दाम से निश्चित करते हैं, तो किसान को आपसे कोई फेवर में चाहिए। स्वामिनाथन रिपोर्ट के अधार के ओपर किसानों को उनके फसलों के पूरे फसलों के पूरे दाम, MSP के अधार पे पूरे दाम दिलवाये जाएंगे। साथमी गारंटी दिल्ली को पूर्ण रज्ज का दरज़ा दिलवाया जाएगा जो दिल्ली वासियों को कई दश्कों से दिल्ली के लोगों का खक है। बेरुजगारी, आज पूरे देश का युवा बेरुजगारी से तरस्त है। इसके लिए हमने बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग किये हमारे मंत्रियों ने, हमारी टीम ने बैठके, सब लोगों ने बैठके कि एक साल के अंदर दो करोड रोजगार का इंतजाम किया जाएगा ताकि हमारे युगों को बेरुजगारी से निकाला जासे कि ये के इस देश का भृष्टाचार का सबसे बड़ा कारन है, सबसे बड़ा सोर्स जो है वो बिजेबी की वाशिंग मशीन है. इमान्दार लोगों को जेल भेजने और बेइमानों को संरक्षन देने की आज जो मौजूदा विवस्था है, इस विवस्था को समाप्त किया जाए दिल्ली और पंजाब में जिस तरह से हमने भरष्टाचार पे दोनों लेवल पे छोटे लेवल का भरष्टाचार और बड़े लेवल का भरष्टाचार हमने जो वार किया उसी लेवल पे इफेक्टिव तरीके से पूरे देश को भरष्टाचार से निजात दिलवाई जाएग और दस्मी और आखरी गारंटी व्यापारियों के लिए अगर किसी देश के अंदर व्यापारी और उद्योगुपती खुल के व्यापार नहीं कर सकते अपने व्यापार को नहीं बढ़ा सकते तो वो देश कभी तरफ्की नहीं कर सकता उस देश के अंदर कभी जॉब्स पैदा नहीं हो सकते और ये डेटा बताता है कि पिछले आठ दस साल के अंदर इस देश के बारा लाख हाई नेट वर्थ इंडिविजुल्स बड़े बड़े अमीर लोग इस देश के अंदर व्यापार और द्योग बंद करके विदेशों में चले गए हैं क्योंकि इस देश के अंदर आतंक मचारब खाया इस सरकार गेंदर सरकार उन लोगों को डराने का धंका रेगा जी एस्टी को पीमले से बाहर किया जाएगा जी एस्टी का सरली करन किया जाएगा सारी प्रशासनिक और लीगल विवस्थां को सरली करन किया जाएगा और एक ऐसी विवस्था की जाएगी कि अगर इस देश के अंदर कोई सही तरीके से वैपार करना चाहे तो वैपार कर भी सकता है उद्द्योग खोल भी सकता है ज्यादा पर्मिशन्स की